नमस्का अदर्श्कों यूटूब के मेरे चैनल में आप सबका सागत है आज मैं वीजियो लेकर आई हूँ धनू लगन वविष्टिक राशी के लिए वक्री गुरू का प्रभाब देव गुरू बश्पती चार सप्टेंबर दो हजाद देश को वक्री होने जा रहे हैं और आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मैं आपको बता दूँ कि मैं लगन वगन वा राशी दोनों से वीडियो डालती हो मीरा आज का कमिनेशन है धनू लगन वा विष्टिक राशी का क्या आर्थ है यह आपकी लगन कुल्ली है इसके पहले भाव में नौनमबर लिखा इसका अर्थ है द्नलगन है जेंट्रों में भीजटिक लगननों व विश्टिक राषी आर्ट कि होग्र धनू लगन के लगनेश ही देवगुरु भरसपती बनते हैं और चतुरतेश भी बनते हैं और बरतमान में इस समय पंचम भाप पर गोचर कर रहे हैं मेश राशी में जो शुब है और गुरु जब वक्री हो जाएंगे तो चौथे भाप की तरफ जाएंगे मीन राशी की पंचम भाप के सवामी बनते हैं और बरतमान में छटे भाप पर गोचर कर रहे हैं और जैसे वह वक्री होंगे वह पंचम भाप की तरफ जाएंगे विस्टिक राशी के संग एक महत्यपुन बात विस्टिक राशी पर चल रही है इस समय शनी की डहिया और शनी माहराथ उनों ही वकरी होके आपके लिए शूब हो गए क्योंकि शनी मायराज देएंक गुरु पंचम का अद्शा फल देते हैं तो दोनों आपके लिए पोजरिटीव हो रहे हैं कि इसका आप ध्यान रखियेगा अब हम देखते हैं कि धनू लगनवा विष्टिक राशी के लिए कैरर के लिए कैसा समय है मेरा है मानना है कि अगर आप धनू लगनवा विष्टिक राशी के जातक है और लंबे समय से सोच रहे थे कि अपने कैरर में कोई परवर्तन करें कोई चेंज करें तो गरु सूरों की या मंगल की दर्षा चलरी होगी तो वो जो ट्रांसवेर आपके लिए पौरिटिव होगा लेकिन जज़नी नेगेटिव हुई जैसे शनी की या चंदर की या शुकर की तो टांसफर थोड़ा सा नेगेटिव हो सकता है यानि गुरू मंगल और सूर्य तो आपका टांसफर पॉजिटीव कराएंगे और शुकर चंदर और शनी आपका टांसफर नेगेटिव कराएंगे साथ ही क्योंकि धनू लगन से रेख बुरू बर्सपती आपके लाभ भाब को देख रहे हैं विष्टिक राशी से भी लाभ भाब को देखेंगे लाभ भाब होता है हमारा अच्छा पूर्ती का भाब अगर आप लंबे समय से सोच रहे थे कि हमारी केरियर में हमारी पर्मोश अगर आपको बर्तमान जगा पर जौब नहीं मिल रही तो आप जगा बदलने की कोशिश करिए क्योंकि धनू लगन से चतुर्तेश वक्री है और विष्टिक राशी से भी चतुर्तेश वक्री है तो आपका अपना जो बर्तमान निवासतान है इसको छोड़ने का समय चल र है कि दोनों कुण्डलियों में गुरु की दिश्टी लाभभाब पर लाभभाब से आने वाले धन का विचार क्या जाता है तो धन के लिए यह जो है धन लापके लिए समय बहुत अच्छा है चार से तंबर से लेकर 31 दिसंबद दो हो जाते हैं जो दमपती संतान करना चात हैं देवगुरु भर्षपती और देवगुरु भर्षपती इस समय चल रहे हैं वक्री चार सितंबर से 31 दिसंबद तक वक्री रहेंगे लगनेश के वक्री रहने का मतलब होता है पुरानी बिमारी निकल के आना इसलिए अपने स्वास्ते का ध्यान रखेगा साथी लगने समय है कि धनुलगन से भी गुरु पॉजिटीव होंगे और विष्टिक राशी से भी वक्री गुरु पॉजिटीव होंगे तो आपके लिए कहरे से जुड़ी शुब घटनाएं गड़ सकती हैं और वक्री गुरु का प्रभाब जो आपको पासर प्रसेंट तक बढ़िया अच्छी हैं जैसे गुरु की सूरह किया मंगल की दशाय चल रही होगी तो यह परसेंटेज 55 प्रसेंट से उपर वीजा सकती है तो दर्श को यह मेरा वीडियो था कि धनुलगन वबिष्टिक राशी के लिए वक्री गुरु का क्या प्रभाब होगा आपको मेरे वीडियो कैसे लगा प्लीज कमेंट बाक्स पर कमेंट करके बताईएगा इसके साथ ही अगर आप यह चैनल पर पहली वार आये हैं और आपने मेरा चैनल वी तर सब्क्राइब नहीं किया तो फिर पर मेरा चैनल सब्क्राइब करतें साथ ही बड़ लाइकन को भी दबादें जैसे स्कादश को जया मादादी